Radhe Radhe, my Math channel में आपका स्वागत है। आज की इस vedio में हम सीखेंगे degree of a vertex क्या है, लेकिन इसमें सबसे पहले मैं आपको कुछ टर्म्स बताऊंगी, adjacent vertices and incident edge, and इसके बाद हम डिग्री सीखेंगे और इसके बाद isolated vertex and pendant vertex जो है वो डिग्री से ही रिलेटेड है, तो इन टर्म्स को मैं डिस्कस करूंगी। लेकिन ये सीखने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि graph क्या होता है और मेनली उसमें अनडायरेक्टेड graph क्या होता है, क्योंकि degree of a vertex जो हम डिस्कस करेंगे वो अनडायरेक्टेड ग्राफ्स के लिए करेंगे। डायरेक्टेड ग्राफ्स के लिए जो डिग्री का नोशन है वो हम नेक्स्ट vedio में डिस्कस करेंगे। तो आपको अगर अनडायरेक्ट डायरेक्ट अनडायरेक्ट graph नहीं पता तो आप पिछला vedio जो फर्स्ट vedio है graph theory की playlist का उसको देख लीजिएगा, आपको सारे क्लैरिटी हो जाएगी। ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं। तो first is in adjacent vertices. तो two vertices U and V in an undirected graph G are called adjacent in G if U and V are end points of an edge of G. तो हमें क्या समझ आया कि कोई अनडायरेक्टेड graph है तो जो you and we जो होते हैं किसी एज के अगर एंड पॉइंट जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं, adjacent vertices. जैसे हम इस graph में देखें, ये हमारी एक एज है तो उसके एंड पॉइंट्स क्या है, ए बी, तो ए और बी जो है वो adjacent vertices हैं। ये भी एक एज है, तो कोई भी हम एज ले लें उसके जो एंड पॉइंट्स हैं वो adjacent vertices होंगे। लेकिन मान लीजिए जैसे मैंने लिखा है ना A and C are not adjacent vertices, क्यों लिखा है, because ए और सी देखें इनको ज्वाइन करने वाले तो कोई एज है नहीं, तो ये adjacent vertices नहीं है। ऐसे बी और डी adjacent vertices नहीं है, ठीक है, लेकिन बी और सी हैं, ए और बी हैं, सी और डी एडजेसेंट हैं, ठीक है। तो इसका मतलब कोई भी अगर एज है तो उसके जो एंड पॉइंट्स होते हैं वो कहलाते हैं adjacent vertices. ओके, आगे देखते हैं incident edge. तो अगर मैं इसी में बताऊं, जब जैसे कि अभी हमने देखा ना ये adjacent vertices हैं, तो वो जो एज होती है वो कहलाती है incident edge. ठीक है, तो अब मैं एक बार डेफिनेशन बता दूं पढ़ के आपको। If an edge E is associated with U comma V, ये दो vertices हैं U comma V, then E is called incident with U and V. The vertices ये जो you and we हैं उनको हम क्या बोलते हैं, एंड पॉइंट्स भी बोलते हैं ई के। जैसे हमने अभी देखा वो adjacent vertices तो हैं ही हैं, बट अगर ई के रेस्पेक्ट में बात करें, एज का नाम अगर ई है, then U and V are called end points of E. For example हम यहाँ देखें, this E one is an edge that is connecting A and B, तो ए एंड बी जो है वो एंड पॉइंट्स है इस एज के, एंड ई वन जो है वो इंसिडेंट है, तो E one is incident with A and B. Okay, similarly E two is incident with B and C. तो this is the concept of incident edge. Now the main concept is degree of a vertex. So how it is defined? The degree of a vertex in an undirected graph is the number of edges incident with it. तो ये इंपॉर्टेंट है कि हमें क्या करना है, सिर्फ नंबर ऑफ एजेस देखना है कि किससे इंसिडेंट, किसी vertex से। तो किसी vertex से कितनी एजेस इंसिडेंट हो रही हैं, जैसे ये बी vertex है, कितनी यहाँ पे आ रही हैं एजेस, एक ये आए और एक ये है, है ना। तो इस वाले पॉइंट की डिग्री कितनी हो गई, दो हो गई। अभी मैं और भी एग्जांपल डिस्कस करूँगी बहुत तरह के।
तो हमें क्या देखना है, degree of a vertex means number of edges incident with it. उस, अ, vertex पर कितनी एजेस इंसिडेंट हो रही हैं, या सिंपल भाषा में कहें वहाँ से कितनी एजेस उस पर कनेक्ट हो रही हैं, आ रही हैं, ये सब क्या कहलाते हैं, ये इनका जो काउंट है वो कहलाता है degree of a vertex. Okay, अब यहाँ डायरेक्शन तो है नहीं, वो डायरेक्टेड graph में होगी तो उसमें डायरेक्शन हमें देखनी नहीं है कि कौन अंदर आ रहा है कौन बाहर जा रहा है, सिर्फ एजेस को काउंट करना है किसी vertex से जितनी कनेक्टेड है। देन एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको देखिए, ये है a loop at a vertex contributes towards to the degree of that vertex. अब लूप क्या होता है, मैंने आपको बताया था, जैसे कोई पॉइंट है, अगर इस तरह से कोई एज बनती है जो यहीं से शुरू होकर यहीं पे ख़त्म हो जाए तो वो लूप कहलाती है। अब ये क्योंकि यहाँ से शुरू हुई फिर यहीं पे ख़त्म हो गई, तो एक तरह से क्या हुआ, दो एजेस इंसिडेंट हो गई, यहाँ से गई और यहाँ से आ गई। तो अगर किसी vertex पे लूप बनता है तो उसकी डिग्री कितनी हो जाती है, टू, इस लूप की वजह से, ठीक है। And degree of a vertex is denoted by degree of D E G और ब्रैकेट में यू लिख देते हैं if U is a vertex. अब देखिए हम एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। जैसे मैंने अब यहाँ पे ये graph कंसीडर किया है एंड हमें फाइंड करना है डिग्री ऑफ ईच vertex. तो हमें अगर ए की डिग्री चाहिए तो यहाँ पे देखिए कितनी एजेस इंसिडेंट हो रही हैं, वन टू थ्री फोर, तो इसलिए डिग्री ऑफ ए कितनी हो गई, फोर हो गई। बी की डिग्री देखें तो बी यहाँ पर इसमें लूप भी बना हुआ है तो लूप ने तो डिग्री टू दे दी और बाकी कितनी है वन टू थ्री फोर, तो फोर तो ये हो गई, दो इसकी हो गई, तो टोटल कितनी हो गई सिक्स, तो degree of B is six, ठीक है। ऐसे सी की डिग्री देखिए, सी हमारा ये है अकेला है तो एक ही एज आ रही है तो इसकी डिग्री हो गई वन। सिमिलरली डी की डिग्री देखें तो one two three four five, तो फाइव एजेस इंसिडेंट हो रही हैं, सो डिग्री इज फाइव। ई की डिग्री देखें one two three four five six, तो इसकी डिग्री कितनी हो गई सिक्स, ठीक है। तो इस तरह से हम डिग्री निकाल सकते हैं। इसी तरीके से आप इस वाले फिगर में भी देख लेंगे, सारी डिग्री आपके सामने लिखी हुई हैं। अच्छा, इसमें एक अच्छी चीज़ ये देखिए, ये जी पॉइंट जो है अकेला है, इसमें तो कोई एज आ ही नहीं रही है, तो उसकी डिग्री कितनी हो गई ज़ीरो, ठीक है। बाकी सबकी तो हमने उस तरीके से निकाल ली, आप खुद करिएगा, मैच कर लीजिएगा। आगे देखते हैं आइसोलेटेड vertex क्या होता है। A vertex of degree zero is called isolated vertex. तो ये graph है, इसमें डिग्री ज़ीरो किसकी होगी, डी की, क्योंकि इस पर कोई भी एज इंसिडेंट नहीं हो रही तो डिग्री ज़ीरो होगी, तो डिग्री ज़ीरो होगी तो वो कैसा कहलाएगा, आइसोलेटेड vertex. तो आपसे पूछा जा सकता है कि find isolated vertices in a graph, तो आप देख सकते हैं जो एकदम सिंगल हो, जिसमें कोई एज नहीं जा रही हो, वो आइसोलेटेड vertex है। अब देखें pendant vertex, pendant vertex means a vertex of degree one is called pendant vertex, मतलब जिसकी डिग्री वन हो। तो अब आप, आपसे इसमें पूछें पेंडेंट vertex कौन कौन से हैं, तो देखिए सी की डिग्री कितनी वन है ना, क्योंकि इस पर एक ही एज आ रही है तो ये पेंडेंट vertex हो गया। ए की डिग्री भी वन है क्योंकि इस पर भी एक ही एज इंसिडेंट है, तो इस ये भी पेंडेंट vertex हो गया ए। और लेकिन बी की डिग्री कितनी है, टू है, तो बी आपका पेंडेंट vertex नहीं है, degree of B is two, तो ए और सी जो है पेंडेंट vertices हैं। ओके, तो आपको पता होना चाहिए कि किसी भी graph में आइसोलेटेड vertex, पेंडेंट vertex कैसे देखते हैं, और मोस्ट इंपॉर्टेंट लूप की डिग्री टू होती है, ये आप याद रखिएगा।
अब मैंने आपको यहाँ पे दो क्वेश्चंस दिए हैं, ये आपके सामने graph बने हुए हैं, आप इसमें आइडेंटिफाई करिएगा isolated and pendant vertices and सारे vertices की डिग्री भी फाइंड करिएगा। आई होप आपको ये डिग्री वाला कॉन्सेप्ट समझ में आया हो, और समझ आया हो तो like कमेंट एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। Take care, Radhe Radhe.